नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. और आज जो मैं हिसाब लगा रहा हूं वो ऐसा हिसाब है जो सुन के आप थोड़ा डर सकते हैं, क्योंकि कहा जा रहा है कि भारत की जो इकोनॉमी है वो 41 साल में सबसे बुरी मंदी में फंसने वाली है। और ये हिसाब मैं नहीं लगा रहा हूं, ये Goldman Sachs लगा रहा है। Goldman Sachs का ये जो लेटेस्ट रिपोर्ट है, Goldman Sachs कौन है? Goldman Sachs एक इन्वेस्टमेंट बैंक है, दुनिया का एक बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट बैंक है। इन्वेस्टमेंट बैंक होते हैं जिनके पास अरबों खरबों डॉलर होता है और दुनिया के अलग-अलग स्टॉक मार्केट में और मार्केट में वो पैसा लगाते हैं। इसलिए वो हर एक देश की जो आर्थिक व्यवस्था है, इकोनॉमी है, उसको अच्छी तरह जांचते हैं, भांपते हैं और पता करते हैं कि यहाँ पे पैसा लगाना चाहिए और नहीं। और Goldman Sachs का क्या कहना है? उनका कहना है कि पहली तिमाही में, पहली तिमाही मतलब अप्रैल से जून 2020 में, अगर हम पिछले अप्रैल से जून 2019 की तुलना करें तो 45% भारत की जीडीपी 45% गिर जाएगी, लगभग आधी हो जाएगी। और अगर हम देखें कि पूरे साल में कितने होने वाला है, अप्रैल से अगले अप्रैल तक यानी 2020-21 का जो फाइनेंशियल ईयर कहा जाता है, उसमें क्या होने वाला है, 5% हमारी जीडीपी घट जाएगी। आप एक चीज याद रखिए कि पहले Goldman Sachs कह रही थी Lockdown से पहले कि भारत की जीडीपी 5.8% बढ़ेगी, यानी कि बढ़ना जितना था उसके तुलना में कितना गैप है, 10% से ज्यादा गैप होने वाला है। यह है Goldman Sachs का हिसाब और इसी का आ, किताब लेकर आ रहे हैं आज के इस एपिसोड में। तो जैसे मैंने दोस्तों आपको बताया कि Goldman Sachs कह रहा है कि भारत की इकोनॉमी का ये सबसे बुरा साल होने वाला है 1979 के बाद। 1979 के बाद ये सबसे बुरा रिसेशन होने वाला है। 1979 में क्या हुआ था? सबसे पहले बहुत ही एक बड़ा, बहुत बुरा सूखा भारत में पड़ा था और जिसके कारण पूरा जो कृषि क्षेत्र है बुरी तरह से दब गया था। साथ में दुनिया भर में इस वक्त रिसेशन चल रहा था क्योंकि ऑयल शॉक हुआ था। जितने भी पेट्रोल डीजल वगैरह चीज़ें हैं उनके दाम बहुत तेज़ी से बढ़ गए थे। इसके कारण इन्फ्लेशन यानी कि महंगाई दर बहुत तेज़ी से बढ़ी थी और इससे दुनिया भर में एक रिसेशन यानी मंदी आई थी। और तीसरी बात यह है कि आप जानते हैं 1979 में, 1977 में जनता सरकार आई थी, 1979 में वो सरकार टूट गई और इसके चलते देश में एक पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी पैदा हुई थी। और पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी में क्या होता है, राजनीतिक असमंजस जब होता है तो क्या होता है, इकोनॉमी को चलाना उतना आसान नहीं होता है, खासकर जब दुनिया भर में एक रिसेशन आया हुआ है, दुनिया भर में मंदी छा रही है। तो 1979 में ऐसा हुआ था और उसके बाद सबसे बुरा साल हो सकता है 2020-21, यानी कि ये वित्तीय साल। और 2020 में Goldman Sachs ये भी मानते हैं कि दुनिया में भी एक रिसेशन आने वाला है, दुनिया भर में रिसेशन आने वाला है और दुनिया की जो जीडीपी है, पूरी दुनिया की जो जीडीपी है वो लगभग साढ़े तीन प्रतिशत, तीन दशमलव छः प्रतिशत दो हज़ार बीस में, यानी इस साल में गिर जाएगी पिछले साल की तुलना में। जैसे कि मैंने आपको कहा कि हमारे देश में बहुत बुरा हो सकता है, पहली तिमाही में 45% हमारी जीडीपी पिछले साल की तुलना में गिर सकती है, आधी हो सकती है। इसका एक बड़ा कारण ये है Lockdown, और Lockdown को जिस तरीके से सरकार ने डील किया है, क्योंकि आप देखिए Lockdown में जो रेड जोन है जहां पे सबसे ज़्यादा रिस्ट्रिक्शन है, 45% देश की जीडीपी यहां से आती है, लगभग आधी यहीं से आती है। तो यहां पे क्या हो रहा है कि यहां पे अप्रैल में थोड़ा बहुत खोला गया था, अप्रैल के शुरू में, और ये मई तक चला है, मार्च अप्रैल मई में ये डेटा जो Goldman Sachs के पास है 15 मई तक, उनका कहना है कि इस एरिया में पीक सबसे ज़्यादा एक टाइम आया था जब बहुत बुरी तरह से बहुत सारे सेक्टर पिटे थे। उनमें से कौन से कौन से हैं, जैसे एंटरटेनमेंट या कल्चर, सिनेमा हॉल हुआ, थिएटर हुआ, कहीं पे आप मॉन्यूमेंट में जाते हैं, ऐसी चीज़ें जो सारे हैं ये बहुत बुरी तरह फटे, पिटे थे। पचानवे प्रतिशत इनकी जो आय है, पचानवे प्रतिशत पीक रेट पे गिर गई थी अप्रैल में जब सबसे ज़्यादा Lockdown हुआ था। अब देखिए रेस्टोरेंट जहाँ पे लोग खाने जाते हैं, ढाबा हुआ, होटल जहाँ पे रहने जाते हैं, यहाँ ये भी इनका भी लगभग पचानवे प्रतिशत इम्पैक्ट हुआ था, गिर गया था। ट्रांसपोर्ट सर्विसेज कोई बाहर नहीं जा रहा था, आज भी मेट्रो ज़्यादातर जगह जगह पे बंद है, ट्रेन अभी तक चालू नहीं हुए, प्लेन अब कुछ दिनों में चालू होने वाले, लेकिन आप समझ रहे हैं, बस यात्रा सब कुछ देख लीजिए, ये भी पीक रेट पर, रेड जोन पर 95% ये भी नीचे गया था। तो इनका एक इम्पैक्ट तो होगा जीडीपी पर। अब आप देखिए कि खाने की चीज़ें छोड़कर, क्योंकि खाने की चीज़ें लोग खरीद रहे हैं, कहीं कहीं डिलीवरी भी हो रहा है, तो वहाँ पे कमी नहीं आई, वो थोड़ा सा ग्रो भी किया है, लेकिन खाने की चीज़ें छोड़कर अगर जो भी हम उत्पादन सामग्री देख लें, जो गुड्स हम कहते हैं, वहाँ पे 80 से 90 प्रतिशत गिरावट आई थी उनके आय का, जिसको हम बाकी सर्विसेज कहते हैं, डिलीवरी छोड़ दीजिए, बाकी जितने भी सर्विसेज हैं इनको, इनमें लगभग 80 से 90 परसेंट, 80 से 90 प्रतिशत गिरावट आया है। एजुकेशन, ऑनलाइन एजुकेशन कहाँ तक हो रहा है, है ना, वहाँ पे भी एजुकेशन में 80 से 90 परसेंट, अस्सी से 90 परसेंट का इम्पैक्ट हुआ है।
हाउसिंग, वाटर, इलेक्ट्रिसिटी, यानी कि जिसको हम यूटिलिटीज़ कहते हैं, जिसका बिल हम देते हैं, उसमें 40% गिरावट आया है। इसका कारण ये है कि हमें लगता है कि घर में तो बैठे हुए हैं, एसी कोई कोई चला रहा है, कोई कूलर चला रहा है, कोई फैन चला रहा है, तो इलेक्ट्रिसिटी बिल तो बढ़ना चाहिए। लेकिन इलेक्ट्रिसिटी जितना भी खर्चा होता है, जैसे कि आप देख लीजिए फैक्ट्रियों में खर्चा होता है, ऑफिस में खर्चा होता है या पानी खर्चा होता है, वो बंद था, तो इसकी भी आय या खपत दोनों कम हुई है। कम्युनिकेशन सर्विसेज, चाहे वो आप देख लीजिए इंटरनेट हो, घर पे बैठे लोग इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं, लेकिन जो फैक्ट्रियों में यूज़ होता है कम्युनिकेशन सर्विस, फ़ोन का यूज़ होता है, आपको लगेगा ये बढ़ना चाहिए, लेकिन आप एक चीज़ याद रखिए कि जब काम नहीं होता लोगों का, और आप जानते हैं बहुत लोगों का काम गया, तो कम्युनिकेशन भी, संचार भी कम हो जाता है। ये भी 40% घटा है। अब हम इस पे बार बार बात कर रहे हैं, बहुत लोग भी बात कर रहे हैं कि देश में लगभग इस वक्त जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है, यानी कि लोगों के पास काम नहीं है, कितने प्रतिशत लोगों के पास इस वक्त काम नहीं है? 24%। जो लोग काम ढूंढ रहे हैं उनमें से 24%, यानी कि 4 में से 1 के पास काम नहीं है इस वक्त। ये शायद हमारे देश में सबसे ज़्यादा, आज तक ऐसा कभी नहीं हुआ है। 24-25% पिछले कुछ हफ्तों से चल रहा है, ये CMIE का डेटा है। और लगभग 10 करोड़ नौकरियां, अगर हम मई दो सौ, दो दो हज़ार बीस का जो सर्वे अभी तक डेटा आया है, तो आप सोच सकते हैं लगभग 10 करोड़ लोग जो मा फरवरी मार्च में काम कर रहे थे उनका काम चला गया, उनकी नौकरी चली गई है। आप सोच रहे होंगे कि ये तो सारे मजदूर वगैरह हैं, इनकी नौकरी गई है, जितने भी ऑफिस वगैरह में करते हैं, बाबू लोग हैं, मैनेजर लोग हैं, सेल्स के लोग हैं, इनका तो कुछ नहीं हुआ होगा। जी नहीं, आप देखिए कि एक टाइम पे हम जानते हैं पिछले तीन दो तीन सालों से वैसे ही नौकरियां नहीं थी। कहाँ पे नौकरियां बन रही थी? ज़्यादातर स्टार्टअप में बन रहे थे। हम बात कर रहे थे startup India, startup startup India क्या हो गया? स्टार्टअप इंडिया बिल्कुल शट डाउन इंडिया बन गया है। वहाँ पर आप नाम ले लीजिए, जोमाटो, स्विगी, ओला, ओला, ऊबर, कोई भी नाम आप ले लीजिए, वहाँ पे बहुत सारे लोगों की नौकरी गई है। एक एस्टिमेट कहता है कि लगभग 3000, कहीं पे कहा जा रहा है 5000 लोगों की नौकरी गई है। आईटी सर्विसेज में नौकरी जाने वाली है, एविएशन यानी कि एयरलाइंस में नौकरी गई है, मीडिया में नौकरी गई है, बहुत सारी नौकरियां पूरे देश में गई है। और साथ में नौकरी जाने के साथ साथ जिनका काम है भी उनका पे कट हुआ है। बहुत ऊपर के जो लोग हैं उनके तो 40-50% पे कट हुआ है। यानी जो सबसे एफ्लुएंट, सबसे अमीर प्रोफेशनल थे, मैनेजर लोग थे, आपके बॉस थे, उनका भी सबसे बड़ा लॉस हुआ है इस वक्त। तो आप देखिए इसका कारण क्या है कि हमारे देश में ऐसा क्यों हो रहा है। बाकी देश की तुलना में बाकी इमर्जिंग मार्केट की तुलना में, बाकी गरीब देशों की तुलना में हमारे देश में इतना बुरा क्यों असर है, जबकि कहा जा रहा था कि इस साल भारत लीड लेगा, सबसे अच्छा भारत की ग्रोथ होने वाली है। लेकिन क्यों हो रहा है? क्योंकि Goldman Sachs कहती है, हमने तो कहा ही है, Goldman Sachs कहती है कि भारत की जो इकोनॉमिक पैकेज है, जो मोदी जी ने कहा था 20 लाख करोड़ रुपए मैं दे रहा हूं, 10% दे रहा हूं, Goldman Sachs भी कह रही है कि एक तो ये 10% है नहीं, ये बहुत कम है, और जितना आया है वो भी बहुत लेट आया है, टू लिटिल टू लेट, ये सभी कह रहे हैं। Goldman Sachs ने सीधा सीधा तो नहीं कहा है, लेकिन उन्होंने कहा कि देखिए आपने कहा 10% आप खर्चा करेंगे, लेकिन असल जो खर्चा सरकार कर रही है, जो आ, कारोबारियों या लोगों के, उपभोक्ताओं के पॉकेट में जाएगा, जो वो खर्च कर सकते हैं या निवेश कर सकते हैं, भारत में वो सिर्फ 1.3% है जीडीपी का, 1.3%, 10% कहा था मोदी जी ने, 1.3% असल में है, बाकी जितना है वो लोन में ला है। इसके बारे में मैंने पिछले हफ्ते जो शो किया था उसको आप जरूर देखिएगा। अब बाकी देशों के साथ इसका कंपैरिजन करते हैं। इमर्जिंग मार्केट्स कौन से होते हैं? जैसे भारत जैसे देश हैं, जहां जो फुल्ली डेवलप्ड नहीं है, लेकिन कहीं-कहीं वहां पे थोड़ी सी बहुत विकास हुई है। ऐसे देशों में 3 से 4% सरकार खर्चा कर रही है, ज्यादा खर्चा कर रही है जीडीपी के तुलना में, 3 से 4%। हमारे देश में 1.3%। चाइना में 5 से 6% अधिक खर्च किया जाएगा। और आप कहेंगे चाइना में तो करना पड़ेगा क्योंकि वहां पे इतने लोग मरे थे, इतने ज़्यादा लोगों को Covid 19 हुआ था। सही बात है, लेकिन आप देख लेंगे कि भारत अभी इन्फेक्शन के तौर पे आगे निकल गया है और टेस्टिंग भी हमारा कम है, तो वहां पर Coronavirus के नंबर रैंक में हम आगे निकल गए के चाइना के, लेकिन खर्चा करने के रैंक में हम बहुत पीछे हैं। यूएसए का देखते हैं, यूएसए 11 से 12% जीडीपी का एडिशनल स्पेंडिंग करने वाली है यूएसए, जहां पे जिसको आप कह सकते हैं पूंजीवाद का गढ़, कैपिटलिज्म का गढ़, जहां पे कहा जाता है कि स्टेट को खर्चा नहीं करना चाहिए, सरकार को खर्चा नहीं करना चाहिए, वो 11 से 12% ज्यादा खर्च करेगी। और अगर हम डेवलप्ड मार्केट्स देख लें, यानी कि विकसित देश, अमीर देश, वहां पे भी 8% औसत खर्च बढ़ाया जा रहा है जीडीपी का उनके देशों में। सिर्फ भारत ऐसा है जहां पे बहुत कम कर रहा है। अब ऐसा होगा तो Goldman Sachs भी कहती है इससे कोई फायदा नहीं होने वाला। सरकार को इस, इस वक्त अगर 10% भी ना करे, 5% तो खर्च करना ही चाहिए था अपनी जीडीपी का। 20 लाख करोड़ अगर ना खर्च करे तो चलिए 10 लाख करोड़ तो खर्च करना ही चाहिए था, नहीं तो आ, ऐसा ही हाल होगा। क्योंकि भारत सरकार ने ये खर्च नहीं किया है, इसीलिए ये 41 सालों में सबसे बुरा इकोनॉमी होने वाला है, सबसे बुरी मंदी भारत में आने वाली है। इसका मतलब क्या है? अच्छे दिन को आप टाटा बाय बाय कीजिए, वो नहीं आने वाले।